और ये ऊपर के है ना।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रूपा पंडित। आप देख रहे हैं खास मुलाकात। खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जो वैसे तो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, लेकिन हमारे चैनल के माध्यम से ये ज़रूरी है कि आज हम उनका परिचय करवाएं।
दर्शकों, आज हम ऐसे शख्स से मिलने जा रहे हैं जिन्होंने सामाजिक, राजनीतिक, ट्रेड यूनियन और कोयला उद्योग में अपनी विशेष पहचान बनाई, जिन्होंने nagpur जिला परिषद सदस्य के रूप में आक्रामक भूमिका निभाई और जो फिलहाल JBCCI अर्थात राष्ट्रीय कोयला वेतन समझौता Coal India के सदस्य हैं। कोयला श्रमिक सभा एचएमएस केंद्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय ठेका श्रम सलाहकार बोर्ड सदस्य भारत सरकार के रूप में अपनी तेज तर्रार भूमिका के कारण सबसे कम उम्र में कोयला उद्योग में कामगारों के सबसे चहेते नेता के रूप में उभर कर कामगारों के बीच आए, जो टेकाड़ी कोयला खदान में ही जन्मे कोयला कामगार का बच्चा, जो कोयले में खेल कूद कर बड़ा हुआ और आज खुद कोयला उद्योग में सबसे बड़े पदों पे विराजमान है। अपने चीर परिचित अंदाज के लिए जाने जाने वाले आज के विशेष मेहमान, जिनका नाम है शिवकुमार यादव।
सर, सबसे पहले तो आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका।
सर, मैं चाहती हूँ कि आप हमारे दर्शकों को चंद शब्दों में अपना परिचय दें।
मैं शिवकुमार यादव, कामठी कॉलरी पारशिवनी तहसील nagpur ज़िले में ही पैदा हुआ हूँ। यहाँ पर पढ़ाई लिखाई करके आगे बढ़ा। मैं 2012 में जिला परिषद का चुनाव लड़ा और कांग्रेस पक्ष की ओर से सदस्य चुनकर आया हूँ। उसके बाद से डब्ल्यू सी एल, क्योंकि कोयला खदान क्षेत्र में ही पैदा हुआ और कामगारों के बीच में ही बड़ा हुआ हूँ, तो इसलिए मुझे लगातार लगाव था कि मैं कामगारों के प्रति कोई काम कर सकूँ और उनके लिए कुछ अच्छा कर सकूँगा, वो मेरे जीवन के लिए एक महत्व का क्षण रहेगा।
जी।
शायद कामगारों की आवाज़ कुदरत ने सुनी और कुदरत के आदेश के अनुसार मैं आज इस लायक बन गया कि उनकी सेवा करते करते उन्होंने मुझे इस बड़ी जगह पे बिठा दिया कि आज आपके सामने मुझे ये बैठने का मौका मिला स्टूडियो में, और आज अपने कामगारों का पक्ष रखने के लिए शायद मुझे इसके माध्यम से मौका दिया गया। उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, मुझे ये बताइए कि हर इंसान के पीछे कोई ना कोई गॉडफादर होता है, क्या आपको इतनी बड़ी, बहुत कम उम्र में आपने बहुत बड़ी प्रसिद्धि हासिल कर ली है, तो क्या इसके पीछे कोई गॉडफादर था ये, या फिर ये सब कुछ जो है ये आपके मेहनत के बलबूते पे आपने पाया है?
मेरे खैर कोयला इसमें यूनियन में मेरा कोई गॉडफादर तो नहीं था, लेकिन जब बचपने से जो मैं मेहनत करना चालू किया हूँ और कामगारों का दर्द को देखा हूँ, शायद मैं अपना गॉडफादर कामगारों को ही बोल सकता हूँ, क्योंकि उनको ही देखा और उनके दर्द को समझा, उन्हीं के आशीर्वाद से मुझे आज कुछ सब कुछ मिला है। तो मेरे लिए तो गॉडफादर मेरे कामगार भाई हैं।
क्या बात है सर। सर, आप चूँकि Coal India से बिलोंग करते हैं तो मुझे सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि डब्ल्यूसीएल और कोल उद्योग जो है क्या क्या है उसमें, खासकर महाराष्ट्र के डब्ल्यूसीएल का क्या अस्तित्व है?
भारत सरकार का जो कोयला उद्योग का काम है उसमें जैसे सीआईएल है जो पूरे भारत देश में कार्य करती है, उसकी एक अनुषंगी कंपनी है डब्ल्यूसीएल।
जी।
डब्ल्यूसीएल जो है वो महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश दो राज्य में इनका कार्य क्षेत्र है और 80 परसेंट कार्य क्षेत्र महाराष्ट्र है और महाराष्ट्र में विदर्भ का मुख्य तीन जिले, nagpur जिला, यवतमाल जिला और चंद्रपुर जिला, ये तीन जिलों में ही कोयला खदानें हैं हमारी और बड़ी संख्या में यहाँ कोयला का उत्पादन होता है।
जी सर, चूँकि आज आप एचएमएस के यूनियन के अध्यक्ष हैं तो एचएमएस यूनियन से में आप कैसे आए और अब तक का आपका जो सफ़र रहा है वो वहाँ कैसा रहा है?
देखिए, मैं अपना बचपना में वापस जाता हूँ कि जब मैं कोयले की खदानों के इसमें जब काम करते थे लोग, उस समय 1980 के दशक में बचपना जब था मेरा, थोड़ा बहुत होश था मुझे, उस समय आप देखेंगे कामगारों के इसमें जो अंडरग्राउंड में काम करते थे कामगार, हफ्ते या पंद्रह दिन में एक एक्सीडेंट हो जाता था।
जी बिल्कुल।
अंडरग्राउंड से एक हमेशा लाश निकलती थी। ऐसा कोई दिन नहीं रहता था जब कामगार अंडरग्राउंड में काम करने जाता था तो उनके परिवार के लोगों को ये विश्वास नहीं रहता था कि उनके परिवार का आदमी वापस आएगा कि नहीं आएगा। रोज वो अपनी ज़िंदगी को मौत के मुंह में लेकर जाता था और काम करके वापस आता था। ऐसी स्थिति में मैं अपने आप को जब बचपने से उनके बीच में देखा कि लगातार वो जिस तरह से मेहनत करते हैं, देश में अलग-अलग दिशाओं में अलग-अलग इसमें काम करने वाले हर व्यक्ति होते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम देशों के हित में करते हैं। जैसे उनमें से एक हमारा सबसे बड़ा योगदान हमारे कोयला मजदूरों का भी है, क्योंकि देश में आप देखेंगे कि कोयला उत्पादन एक तरह से देश की रीढ़ की हड्डी है, क्योंकि कोयला जो उत्पादन हो रहा है उसी के भरोसे ऊर्जा का उत्पादन होता है और ऊर्जा के बिना देश की तरक्की या देश का कोई भी कार्य नहीं हो सकता।
जी बिल्कुल।
इसलिए सबसे मुख्य जो कार्य करने का काम है वो डब्ल्यूसीएल या हमारे Coal India के कर्मचारी करते हैं।
जी सर। सर, अभी आपने ऊर्जा की बात किया तो मैं आपको बीच में आपकी बात काटना चाहूँगी। बता आप बताइए सर, अभी हाल ही के दिनों में लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो क्या आपको लगता है कि इस बिजली कटौती का असर कहीं ना कहीं कोल उत्पादन से, क्या कोल उत्पादन की कमी में घटित घ, मतलब कोल उत्पादन जो है उसका प्रोडक्शन कम हुआ है, इस वजह से लोड शेडिंग बढ़ गई है?
जी।
नहीं, ये ये तो ऐसा है कि ये सिर्फ अब ये राजनीति मुद्दा है, इसमें मेरे को ज़्यादा बोलना उचित तो नहीं समझूंगा मैं, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा क्योंकि मैं कोयला उद्योग में काम करने वाला हूँ और उनमें लगातार भिड़ कर कार्य कर रहा हूँ। आप मेरा डब्ल्यू का इतिहास देखिए, उन 50 साल पहले डब्ल्यू अपने अस्तित्व में आई है और 50 साल से आप इस शुरुआत से देखिए, पिछले पाँच छः सालों में जो कोयले का उत्पादन किया है वो पुराने पूरे रिकॉर्ड को तोड़ के किया है।
जी।
पिछले साल ही हम लोगों ने उनसठ मिलियन टन सिर्फ डब्ल्यूसीएल ने कोयले का उत्पादन किया है, जो अपने आप में सबसे हाईएस्ट है। यानी पिछले 10-12 साल का अगर अगर पहले का अगर चले जाए तो जितना हम 2-3 साल में उत्पादन करते हैं उतना हमने एक साल में पिछले साल किया है। तो कहीं से भी कोयले की कमी नहीं है। अब ये इसमें क्या राजनीति कारण है उसमें मैं खुल के बोलना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा किसी का हित है, इसलिए ये लोगों को गुमराह करने की बात है। कोयले की जितनी ज़रूरत है बिजली उत्पादन के लिए, उतना उत्पादन करने के लिए आज Coal India पूरी तरह से सक्षम है, डब्ल्यूसीएल भी सक्षम है, लेकिन उन्हें जानबूझकर हमें बहुत से कारण हैं जिनके कारण उनको कोयला उत्पादन को रोका जा रहा है, हमारे को आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है और बाहरी कोयला बुलाने के लिए ये जानबूझकर एक क्राइसिस पैदा कर दिया गया, जिसका राजनीतिकरण ही बोल सकते हैं, मेरे जानकारी में यह है। और कहीं भी मेरे जानकारी में कोयले की कमी नहीं है। और कोई
मतलब कोयले का प्रोडक्शन जो है वो भरपूर मात्रा में हो रहा है, इसके बावजूद लोड शेडिंग जो हो रही है उसमें कोयला उत्पादन का कहीं लेना देना नहीं है।
आ, मैं तो एकदम खुला बोलूँगा कि आप एक बात देख लीजिए, मुझे मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, सरकार के ही आंकड़े देख लीजिए। कोयला उद्योग जो है पूरे भारत में आज से दो साल पहले, पाँच साल पहले या जब कभी आप रिकॉर्ड निकालें, जितना उत्पादन पिछले साल हुआ है और अभी जितना कर रहे हैं, हम नम हाईएस्ट बढ़ते जा रहे हैं। अगर बिजली की खपत बढ़ रही है तो कोयले की भी खपत तो तीन गुना चार गुना ज़्यादा हम लोगों ने उत्पादन करना चालू कर दिया है, तो कहीं कमी तो होने का सवाल ही नहीं है।
चलता है कि अंडरग्राउंड बंद हो रही है, ओपन ओपन माइंस ही सिर्फ शुरू है।
नहीं, अंडरग्राउंड माइंस बंद नहीं हो रही है। अंडरग्राउंड माइंस में कोयले का उत्पादन कम होता है क्योंकि वहाँ मैनुअली काम ज़्यादा होता है और वहाँ पे अंडरग्राउंड से कोयला निकालने के लिए जो टेक्नोलॉजी है वो अभी हमारी पूरी तरह से विकसित नहीं है। जो विदेशों में जिस तरह से कोयले का उत्पादन किया जाता है उसमें हम लोग कहीं ना कहीं अभी पीछे हैं। जिस दिन हमारे पास में हायर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल चालू हो जाएगा तो हम अंडरग्राउंड में भी बेहतरीन तरीके से कोयला निकालना चालू कर देंगे। लेकिन कम समय में ज़्यादा कोयला ओपन कास्टों से निकलता है, इसलिए हम लोगों ने अंडरग्राउंड के बदले अभी ओपन कास्ट में ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। कम समय में ज़्यादा उत्पादन करने के लिए ओपन कास्ट का कर रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि अंडरग्राउंड से कोयला नहीं निकल रहा और उसको बंद कर रहे हैं।
आ, सर ये बताइए कि बीएमएस यूनियन बीजेपी से संबंधित यूनियन है, जिसकी सत्ता केंद्र में होने के बावजूद आपकी यूनियन डब्ल्यूसीएल और पूरे Coal India में भी पहले नंबर पे है। तो ये बताइए कि डब्ल्यूसीएल के इतिहास में आपकी यूनियन यानी कि HMS पहले नंबर पर आई है, तो ऐसा क्या चमत्कार हुआ है?
इसके चमत्कार नहीं बोलेंगे, ये मेहनत का फल है।
जी।
हमारे कामगार भाइयों का प्यार है, आशीर्वाद है, जिन्होंने हमें हाथों हाथ लिया और आज इस मुकाम तक पहुंचा दिया कि जो हमेशा चौथे नंबर पे यूनियन रही है, उसमें चंद वर्षों की मेहनत में हम आज पहले प्रथम क्रमांक पे हैं और डब्ल्यूसीएल के इतिहास में एचएमएस पहली बार फर्स्ट नंबर पे आई है। तो ये हमारे सब कामगार भाइयों का आशीर्वाद और उनका प्यार है जो ये पहले नंबर पे आई है। अब रही बात बीएमएस की, तो बीएमएस ठीक है कि सरकार तो आती जाती रहती है, हर पार्टी की उसमें यूनियन, जैसे पांच ट्रेड यूनियन काम कर रही है, उसमें कांग्रेस की भी यूनियन है, बीजेपी की भी है, लेफ्ट फ्रंट की भी है, लेकिन एक एचएमएस ऐसी यूनियन है जो कामगारों की यूनियन है।
हम्म, हम्म। जी।
उसका इनका ना तो कोई पार्टी से संबंध है ना और किसी से है। शायद कामगारों की यूनियन और कामगारों को लगा कि ये काम कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने हाथों हाथ हमें लेकर आज पहले क्रमांक पर बिठाया है, तो इसलिए कामगारों की यूनियन है।
सर, अभी हाल ही के दिनों में नाइन फोर ज़ीरो के तहत मेडिकल अनफिट का मामला बहुत सुनने में आ रहा है, तो एक्चुअल में जिसमें सैकड़ों लोगों की नौकरी भी दांव पर लगी हुई है, तो ये थोड़ा सा हमें समझाइए सर।
चलिए, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है, क्योंकि ये पूरे डब्ल्यूसीएल नहीं पूरे Coal India में अपने आप में एक ये महत्व का मुद्दा है जो पिछले दो तीन महीने से ज़्यादा गूंज रहा है।
जी सर। हम्म, हम्म।
इसमें अच्छा है कि आपने पूछा है तो इसका जवाब भी मैं बिल्कुल दूंगा, क्योंकि इस, इस लेवल पे तो मैं हूँ ही हूँ, क्योंकि JBCCI मेंबर के नाते हमारा अधिकार है।
जी।
ये JBCCI में ही ये नाइन फोर जीरो का मेडिकल अनफिट करने का प्रावधान लाया गया। हमारे भारत सरकार के द्वारा जो गठित हमारी जो कमेटी है, जिसमें हमको दो पक्षीय कमेटी के इसमें अधिकार है, एक तरफ में मैनेजमेंट और एक तरफ में ट्रेड यूनियन के नेता बैठते हैं और आपसी समझौते के तहत हमारे कामगारों के लिए सुख सुविधाएं या उनकी जो समस्याएं हैं उसका निवारण करना, उनके जीवन स्तर को ऊंचा बनाना और उनके जो वेतन है उसमें कैसे वृद्धि करना, ये सब विषय पे चर्चा करने के लिए और उस पर निर्णय करने के लिए ये JBCCI का गठन किया गया है।
जी।
तो उस JBCCI के नाते, मेंबर के नाते मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि नाइन फोर जीरो एक हमारा संवैधानिक अधिकार है, जिसके तहत हमारे कामगार भाई को अगर किसी भी तरीके से अगर उनको शारीरिक तकलीफ हो गई है या उनका एक्सीडेंट हो गया है या उनके शारीरिक कोई बीमारी हो गई है जिसके कारण वो ठीक तरह से कार्य नहीं कर सकते हैं, ऐसे कामगार भाइयों को मेडिकल के द्वारा जांच करके उन्हें मेडिकल अनफिट कर दिया जाता है और वो मेडिकल अनफिट करके उनके जो आश्रित है, चाहे उनकी पत्नी हो या उनका बेटा हो, अगर वो रोजगार करने के योग्य है तो उन्हें रोजगार दे दिया जाता है। ये पिछले कई वर्षों से ये नियम अनुसार कार्य किया जा रहा है।
लेकिन 2015 में डब्ल्यूसीएल में एक बड़े लेवल पे कंप्लेन हुई कि 940 जो मेडिकल बोर्ड हो रहा है उसमें भारी भ्रष्टाचार हुआ है और उसमें बहुत सारे लोगों को गलत तरीके से अनफिट करके उनके लोग रोज़गार दे दिया गया और बाकी लोग जो जायज़ थे उनके साथ में अन्याय किया गया। इसकी जांच शुरू हुई। जांच करने के लिए फिर बड़ी कमेटी के साथ में फिर उन्होंने केंद्र के सरकार ने सीबीआई को ये मामला सौंपा और सीबीआई डिपार्टमेंट ने पिछले दो ढाई साल तक की इसकी इंक्वायरी की और अपनी इंक्वायरी पे जो भी लेवल पे किया उस पर तो मुझे नहीं मालूम है किस लेवल पे, लेकिन कहीं पर भी कहीं कोई आरोप सिद्ध नहीं हो पाया कि कुछ गलत हुआ। लेकिन इस इंक्वायरी के बीच में जो ये जांच चलती रही, ये जांच के बीच में डब्ल्यूसीएल के साथ में Coal India के जो प्रबंधन है उन्होंने जानबूझकर सीबीआई का नाम लेकर 940 का जो प्रावधान था, जो नियम था, उसको बिना कारण 2015 से बंद कर दिया। और ऐसे हमारे सैकड़ों हजारों कामगार जो शारीरिक रूप से बेचारे अक्षम थे कार्य करने में, उनका 2015 से अभी तक के एक भी व्यक्ति का मेडिकल बोर्ड नहीं हुआ, जिसके कारण वो लोग बेचारे इसी तरह से रिटायर हो गए या स्वर्गवासी हो गए, लेकिन उनके लोगों को रोजगार नहीं मिला और ये इसको बंद कर दिया गया।
उसमें 400 लोगों की जो नौकरी है वो दांव पर लगी है, तो उस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
जी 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 बिल्कुल, जो मैंने आपको जानकारी में दिया था कि सीबीआई इंक्वायरी में ये सब मामले रुके हुए थे, इन्हें रोजगार तो मिल गया, लेकिन अभी हमारे डब्ल्यूसीएल की मैनेजमेंट ने लगभग 400 लोगों को शोकास इशू कर दिया और उन्हें ये कहा कि आपका जो मेडिकल बोर्ड हुआ था वो गलत तरीके से हुआ है और आपको जो रोजगार मिला है वो भी गलत तरीके से मिला है, इसलिए आपका क्यों ना रोजगार ख़त्म कर दिया जाए। जिस पे हम लोग को जैसे ही जानकारी मिली हम तुरंत मैनेजमेंट से बात किए कि भाई आप किस बेस पे ये बोल रहे हैं कि वो 940 बोर्ड गलत हुआ है और या तो उसमें कोई भ्रष्टाचार हुआ। जब सीबीआई इंक्वायरी में कहीं चार्जेस प्रूफ नहीं हो रहे हैं, कोई संस्था ने अभी तक प्रूफ नहीं किया कि गलत हुआ, तो आप इतने सारे बड़ी संख्या में कैसे लोगों पे कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन मैनेजमेंट अपनी बात से पीछे हटने को तैयार नहीं थी, आगे कार्रवाई करने जा रही थी। तो हम लोगों ने जो जो कोयला उद्योग में काम करने वाले पांच संगठन हैं, पांचों संगठनों ने मिलकर आपसी में तय किया कि अगर मैनेजमेंट इस तरह तानाशाही रवैये से हमारे 400 परिवारों को अगर उनका नुकसान करने जा रही है तो हम लोगों को एक होकर इनका विरोध करना चाहिए।
जी।
और हम पांचों संगठनों ने मिलकर कोयला उद्योग में अपने कामगारों को बचाने के लिए आंदोलन तक के या और कुछ भी आगे तक जाने के लिए तैयारी करके डब्ल्यूसीएल के अधिकारियों के पास जाकर बैठ गए कि आप तुरंत में ये जो निर्णय लिए हैं इसे वापस लें। अगर किसी भी कामगार के साथ में अन्याय हुआ तो हम लोग आंदोलन के रूप में उतर जाएंगे, उसकी पूरी जवाबदारी डब्ल्यूसीएल के अधिकारियों की होगी।
जी।
जिसके कारण आज की डेट में डब्ल्यूसीएल के अधिकारियों ने अपने निर्णय को अभी स्थगित करके रखा है, आगे तो नहीं बढ़ाया लेकिन वापस भी नहीं लिया है। इसलिए अभी इसमें संघर्ष चालू है। बहुत जल्द वो वापस लेना ही पड़ेगा क्योंकि वो नियम के खिलाफ कोई भी लोग अनफिट नहीं हुए हैं और जिनको भी रोजगार मिला है वो नियम पे मिला है, इसलिए उनके साथ अन्याय जो अगर कोई करेगा भी तो हम लोग पुरजोर उनका विरोध करेंगे और जो नियम के अनुसार उन्हें उनको न्याय दिलाएंगे ही।
जी सर। जी सर, आपने JBCCI के बारे में बताया, तो ये बताइए कि JBCCI क्या है और किस तरह से कार्य करती है?
JBCCI का फुल फॉर्म है जो जॉइंट बाइपार्टाइट कमेटी, और उसको हिंदी में द्विपक्षीय कमेटी बोला जाएगा और उसको हमारे के कोयला उद्योग के लिए अपने आप में एक संवैधानिक ढांचा है, उसको राष्ट्रीय कोयला वेतन समझौता करके जाना जाता है।
जी।
अभी ग्यारहवा चल रहा है, पिछले दस तो हो चुके हैं।
जी सर।
और जो JBCCI है वो हमारे कोयला उद्योग में काम करने वाले भारत में कहीं पर भी जहाँ पर भी कोयले का उत्पादन होता है और उससे संबंधित जहाँ काम किए जाते हैं उन कामगारों का भविष्य तय करने की ये कमेटी है, जिसमें उनके वेतन का है, उनके दवाइयों का है, उनके इसमें जो डिपेंडेंट रहते हैं बच्चे उनका शिक्षा, उनके इसमें आरोग्य की सेवा।
जी सर, ये बताइए कि JBCCI के बारे में हम अभी बात कर रहे थे, तो JBCCI 11 की बैठक के अहम मुद्दे क्या हैं?
JBCCI के इसमें जैसे हर ये जो समझौता होता है हमारा JBCCI का, उसका कार्यकाल पाँच साल तक के रहता है। हर पाँच साल बाद उसका फिर से मीटिंग होती है और वो मीटिंग में तय किया जाता है कि अब आगे के पाँच साल तक के कामगारों का वेतन कितना रहेगा, उसमें वृद्धि कितनी होगी। तो सबसे मेन मुद्दा रहता है कामगारों के वेतन का, जो अभी मुख्य मुद्दा है। दूसरा, कामगारों के इसमें जैसे सभी जो सुख सुविधाएं हैं या जो उनका सामाजिक इसमें सुरक्षा है उससे संबंधित मामला, जैसे कोई भी कामगार की मृत्यु हो गई तो उनके परिवार को एक लोग को नौकरी देना। आपके जानकारी में दूं कि ये कोयला उद्योग ही एक ऐसा उद्योग है जहां पर हंड्रेड परसेंट रोजगार की गारंटी है।
जी।
यदि किसी भी तरीके से हमारा कामगार की मृत्यु होती है, चाहे वो घर पे तबीयत खराब होकर उनकी मृत्यु हो जाए या एक्सीडेंट पे हो जाए या कहीं पर भी हो, ऐसे कामगार को अगर उनकी मृत्यु हुई है नौकरी कार्य यानी साठ साल के अंदर में, तो ऐसे कामगार के बदले उनके जो आश्रित है उनको रोजगार हंड्रेड परसेंट मिलता है। ये सुविधा भारत सरकार के बाकी किसी भी कंपनी में एकाध कोई हो सकता है होगी, लेकिन कोयला उद्योग में हंड्रेड परसेंट रोजगार है। ये बहुत बड़ी बात, ये सिर्फ हमारे JBCCI के नेताओं ने और हमारे उस समय के अधिकारियों ने ये तय किया है, जो अपने आप भारत के इतिहास के लिए एक सुनहरे अक्षरों में लिख कर कहा जा सकता है कि अगर हमारा कामगार काम करता है तो कामगार के साथ उसके परिवार की भी सुरक्षा और उसके वो जिंदा रहने के बाद और जिंदा नहीं रहने के बाद भी उसके परिवार का पालन पोषण कैसे हो, उसकी पूरी गारंटी Coal India लेती है।
सर, लेकिन कई बार हम लोग देखते हैं कि जब किसी कामगार का एक्सीडेंट होता है तो जो कंपनी उनको पैसे देती है, एक्सीडेंटल पैसे जिसको बोलते हैं, तो वो बहुत समय लग जाता है कभी उस चीज़ के लिए। तो ऐसे समय में जो लेबर होता है उसको अपने जेब से भी खर्चा करना पड़ता है, ऐसी भी नौबत कभी-कभी आती है। तो ऐसा क्यों होता है कि कई बार हम पैसे मांगने पर भी कंपनी पैसे समय पे नहीं दे पाती है?
नहीं, ऐसा है कि यही इसी के लिए तो का यूनियन है कि जहाँ कामगार को तकलीफ जाए तो वहीं के वही काम करने के लिए तो ट्रेड यूनियन है, नहीं तो हमारा कार्य क्या है।
लेकिन सर
लोग क्या है, लोगों को जानकारी नहीं रहती है, वो बेचारे नहीं समय पे पहुंच पाते हैं और उनके पास व्यवस्थाएं नहीं रहती है।
जी जी बिल्कुल।
और हमारे संगठन के लोग या अधिकारी लोग कुछ कुछ ऐसे भी लोग हैं कि जो जानबूझकर वो मामले को फंसा देते हैं, इसलिए ये लेट हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, अगर आप सही समय पे पूरे कागजों को अगर आपने जमा किया है तो तुरंत में पैसे का भुगतान होता है, ऐसा कहीं भी नहीं है कि नहीं होगा।
लोगों को, बहुत से लोग हैं जिनको ये नहीं पता कि ऐसी स्थिति में कहाँ जाए, क्या करे, किससे मदद मांगे। आप क्या, आपकी संस्था की तरफ से और क्या-क्या मतलब मदद मिल सकती है?
देखिए, ऐसा है कि हम लोगों का जो ट्रेड यूनियन है, जो हमारी संगठना है, कामगारों की संगठना है, और हम लोग ज़मीनी लेवल पे लोगों से डायरेक्ट कामगारों से जुड़े रहते हैं।
जी। हाँ हाँ। जी।
हर कामगार हर साल में खुलकर, यानी जो भारत के इसमें इतिहास में कुछ कुछ जगह ऐसा होता है कि हर साल वो सदस्यता अभियान चलती है और वो अपनी मर्जी से आकर किस यूनियन का उसे सदस्य रहना है वो अपनी सदस्यता ग्रहण करता है और उल्टा हमें सहयोग राशि एक कुछ देता है, जिससे हमारा ट्रेड यूनियन का जो कार्यकाल जो रहता है वो चलते रहे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी सर। हम्म, हम्म।
तो आप ये समझ लीजिए, जो ये हमारा कामगार है उसको हर साल ये मौका रहता है कि जो अच्छे नेता हैं, जो अच्छी यूनियन है, जो लोगों का काम कर रही है उसके साथ रहे, उनका मनोबल बढ़ाए, उनको आगे बढ़ाए, और जो काम कर रहा है उसे सहयोग करें, जो काम नहीं कर रहा है उसे साइड करें।
जी।
बस इससे अच्छा ऑप्शन क्या है।
सर वो तो सही बात है सर। ये बताइए कि हमने सुना है कि इस corona काल में भी डब्ल्यूसीएल के और स्पेशली आपके एचएमएस संगठना की तरफ से आपने आपका क्या योगदान रहा है?
देखिए, ऐसा है, corona काल में तो आप अगर जानकारी लेंगे तो मुझे लगता है कि हमारा जो HMS संगठन है
जी।
किसी की हम कमियां नहीं गिनाएंगे, लेकिन हम अपनी अच्छाइयाँ गिनाने के लिए ज़रूर बैठे हैं। मुझे लगता है कि हम लोगों को corona काल में जितना भी जानकारी मिली है, सबसे ज़्यादा बड़ी संख्या में हमारे पैनल हॉस्पिटल में हमारे कामगारों को corona से जो ग्रसित थे उन्हें एडमिट करवाना, जहां बेड नहीं मिल रहे थे उनको बेड दिलवाना, जहां मेडिकल की सुविधाएं उनको नहीं मिल रही थी, गाड़ी एम्बुलेंस नहीं मिल रहा था, वेंटिलेटर नहीं मिल रहा था, पूरी तरह से हम लोग अपने आप को उस पर निछावर करके रखे थे।
हम्म, हम्म।
मैं ज़्यादा बड़ी बात तो नहीं कहूँगा, ऊपर वाले की दया है, मेरे को भी corona हो गया था, मैं खुद भी ओखाड़ हॉस्पिटल में एडमिट था। एडमिट रहते में भी मैं लगातार लोग मुझे मोबाइल करते थे और वो मोबाइल से मैं कई लोगों को एडमिट करा रहा था, खुद भी एडमिट था और लोगों को भी एडमिट करवा रहा था। तो अब इससे ज़्यादा तो मुझे लगता है कि मेरे पास और कोई सबूत नहीं है देने के लिए। नहीं, आपने ये बोला ये तो मैं बताऊंगा, लेकिन इसमें एक corona के इसमें एक चीज़ और बोलना चाहूँगा मैं।
जी, बोलिए, बोलिए सर, बिल्कुल।
आपके चैनल के माध्यम से बोलने का मौका मिलेगा कि शायद हमारे देश के प्रधानमंत्री मेरी आवाज़ कहीं सुन ले तो शायद बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म, हम्म।
क्योंकि देखिए ऐसा है कि जब पूरे देश और विदेश बंद सा हो गया था corona काल में, हमारे कोयला ही मजदूर कामगार भाई हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को दांव में लगाकर corona काल में कार्य किया है।
बिल्कुल।
जब 24 घंटे लोग निकलने को तैयार नहीं थे घर से और हम चौबीसों घंटे काम कर रहे थे, और उस समय ना तो एक पल भी हमने परवाह किया कि corona से हमारा क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि डिस्टेंस करने के लिए एक मीटर का बोला गया था, लेकिन अंडरग्राउंड में काम करने वाले कामगार या ओपन कास्ट में काम करने वाले कामगार कोई भी हालत में हम लोग दूरियां बनाकर काम नहीं कर सकते, एक दूसरे से संपर्क में रहकर एक दूसरे से चिपक कर ही काम करना पड़ता है, कुछ मजबूरी।
जी सर।
लेकिन ऐसी स्थिति में भी हमने काम किया, कहीं पे भी देश को झुकने नहीं दिया, कोयले का उत्पादन कम नहीं होने दिया, अपनी जान की बाजी लगाया। लेकिन हमारा दुर्भाग्य देखिए कि हमने देश की सरकार से एक ही मांग की कि साहब हमें अगर आप कुछ दे नहीं सके, सम्मान दे दीजिए कि भाई जैसे ही आपने बाकी जो लोगों ने, हमारे साथियों ने, हमारे डॉक्टर्स ने, नर्सेस ने और बाकी जो पैरामेडिकल स्टाफ्स ने और बाकी जो भी लोग हैं जिन्होंने corona काल में बहुत सा अपने जान की बाजी लगाकर का सेवा की है देश की, इन लोगों को आपने फ्रंट लाइन में गिना, उन लोगों के लिए दुनिया भर का मुआवजा तय किया, वो ठीक है, वो बहुत अच्छी बात है, उसके मुझे नहीं कहना। कोयला मजदूर की अगर किसी corona से मृत्यु हुई है तो मात्र उन्हें 15 लाख रुपए दिया गया और हमें फ्रंट लाइन का वर्कर तक के घोषित नहीं किया गया। इससे बड़ा हमारे लिए कोई दुर्भाग्य नहीं हो सकता।
दुर्भाग्य नहीं है।
हमें कम से कम सम्मान तो मिल जाना चाहिए था, लेकिन हम, मैंने बहुत कोशिश की। मैं अपने JBCCI की पहली बैठक में गया, Coal India चेयरमैन से पहला ही प्रस्ताव रखा कि सर ये हमें सम्मान हमारे मंत्री महोदय जी के माध्यम से भिजवाइए, प्रधानमंत्री जी से ज़रूर गुजारिश करवाइए कि कम से कम हमारे कोयला मजदूर भाइयों को, जिनके कम से कम हजारों कामगार हैं जिनकी जान चली गई corona में, उनको सम्मान तो मिल जाए कि हम लोगों ने सेवा किया है तो उसका फल मिले। लेकिन ठीक है, अब आपके माध्यम से अगर कहीं शायद सरकार सुन ले तो शायद अच्छा होगा।
Corona काल में एचएमएस संगठना की तरफ से जितना भी कार्य <clears throat> डब्ल्यूसीएल की तरफ से किया गया, स्पेशली सर की संगठना की तरफ से किया जाए, वो अपने आप में काबिल तारीफ रहा है। सर, मैं आखिरी क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगी कि और डब्ल्यूसीएल में नई नई टेक्नोलॉजीज आए, डेवलपमेंट और ज़्यादा बढ़े, प्रोडक्शन दुगनी चौगुनी गति से बढ़े, इसके लिए आपकी तरफ से क्या उपाय है?
डेवलपमेंट का ऐसा है कि देखिए, मेन तो बेसिक ही चीज़ आपको मैंने बता दिया कि कोयला आज पूरे भारत में कोयले का ही के ही उत्पादन से आपका बिजली का उत्पादन है। बिजली जो पूरे भारत में लग रही है उसका 80 परसेंट कोयला ही एक स्रोत है।
जी।
कोयले का यानी 80 परसेंट जो बिजली बन रही है वो कोयले से बन रही है और सबसे मेन चीज़ है कोयला।
हम्म, हम्म।
लेकिन आप इसमें ज़रा देखेंगे, हम विकास की बात कर रहे हैं, आप उसमें नई नई टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है कि देखिए, एक आप प्रेस रिपोर्टर होकर आप हमसे या एक एंकर होकर पूछ रही हैं कि भाई आप नया क्या कर सकते हैं। यही तो सरकार से भी हम लोगों की मांग है कि जितना हम विदेश से कोयला मंगाने के लिए पैसा खर्च कर रहे हैं, जितना हम बड़ी बड़े भाषण देने पे पैसा खर्च कर रहे हैं, उतना कुछ पैसा अगर हमें भारत सरकार हमारे नई टेक्नोलॉजी लाने के लिए दे दे तो हमारा जो कोयला उत्पादन है उसका वो बड़ी संख्या में बढ़ जाएगा और हमारे इसमें जो विदेशों से कोयला आ रहा है वो बंद हो जाएगा।
क्या बात है सर।
लेकिन सरकार क्यों नहीं सुन रही है मुझे नहीं मालूम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप एक और महत्व की चीज़ देखें कि भारत सरकार के इसमें बिजली उत्पादन करना महत्व का है, लेकिन कोयला उत्पादन करना भी महत्व का है।
जी।
दोनों में फ़र्क देख लीजिए। हम जो कोयला निकालते हैं अपने खदानों से, इतना खून पसीना बह बहकर जब कोयला निकलता है, वो अंडरग्राउंड का हमारा जो कोयला होता है वो एक टन कोयला दस हज़ार रुपये टन के खर्च में निकलता है। और दस हज़ार रुपये टन का कोयला हम लोग बाहर निकाल कर जब उसको लाते हैं ऊपर, और वो एमएससीबी या हमारे पावर सेक्टर को जब वो कोयला जाता है तो उसकी कीमत हमें सरकार द्वारा तय कर दी गई है। उसका मात्र हमें चौदह सौ या सोलह सौ रुपये का भाव मिलता है, जो अपने आप में एक हमारे लिए प्रश्न चिन्ह है कि भाई हम दस हज़ार रुपये टन का कोयला निकालेंगे और हमको चौदह सौ और सोलह सौ रुपये के रेट में पावर सेक्टर को देना है। ओपन कास्ट से हमारा जो है दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये टन का, पंद्रह सौ रुपये टन का कोयला निकलता है, वो हम सोलह सौ सत्रह सौ रुपये टन में पावर सेक्टर को देते हैं, क्योंकि वो सरकारी रेट हमारे लिए फिक्स कर दिया गया है कि इससे ऊपर में आपको नहीं देना है। ऊपर से पाबंदी लगा दी गई है कि कोयले का जितना उत्पादन होगा उसका अस्सी परसेंट आपको पावर सेक्टर को देना है, ठीक है। लेकिन जब हम उनसे बिजली लेते हैं पावर सेक्टर से, तो वो हमसे इंडस्ट्रियल रेट पे ग्यारह रुपये बारह रुपये यूनिट से वो हमसे रेट लेते हैं। तो ये दो जो भेदभाव है ये भी तो कहीं ना कहीं हमारे साथ में मिटाना चाहिए कि जब हम भी देश के एक मुख्य इसमें हमारा पब्लिक सेक्टर है, तो हमारे को अगर हमसे सब्सिडी में कोयला लिया जाता है हमारे से, सरकारी रेट पे, तो हमें बिजली भी तो सरकारी रेट पे दिया जाए, हमें भी कंपटीशन के लिए मार्केट में अधिकार दिया जाए, लेकिन वो नहीं कर रही है सरकार। ठीक है, अब उसके पीछे का वो लॉजिक ये है कि भाई नहीं, ये अभी अति आवश्यक चीज़ों में है, इसलिए इसमें पूरा सरकार का कंट्रोल रहेगा। तो अति आवश्यक चीज़ के लिए हमें कंपटीशन में आने के लिए कहीं ना कहीं हमें वो अधिकार तो दे कि जो खर्चा है वो उतने का हम लोग कुछ कर सके, लेकिन नहीं देते हैं।
बिल्कुल।
अगर आज हमें हमारा जो विदेश से अभी कोयला मंगाया जा रहा है, वो कोयला का जो डिफरेंस अमाउंट है उसका आधा भी पैसा अगर हमारे Coal India को अगर सरकार ने दे दिया, तो आप जिस तरह से बोले हैं कि नई नई टेक्नोलॉजी हम लोगों ने अगर इस्तेमाल करना चालू कर दिया और नई नई मशीनरी लगाना चालू कर दिया, तो कोयले का उत्पादन बढ़ेगा, कोयले के उत्पादन के साथ में लोगों का रोजगार बढ़ेगा, रोजगार बढ़ने से अपने आप देश की अर्थव्यवस्था भी ठीक होगी और अपने आप में कई बेरोजगार हाथों को काम मिलेगा।
जी सर।
तो ये इस तरह से जो पढ़े लिखे जो अभी नए बच्चे हैं, जो बहुत ज़्यादा हाई क्वालिफिकेशन में हैं, उनके लिए भी एक अच्छा सा एक माध्यम हो जाएगा, जिससे रोजगार के से कि वो अपनी जो पढ़ाई लिखाई है उसका इस्तेमाल करके हमारे देश की तरक्की में उनका योगदान रहेगा और उनका परिवार का पालन पोषण का एक जुगाड़ होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी दोस्तों, वैसे तो कोल उद्योग जो है वो इतना बड़ा टॉपिक है जिसे एक चंद शब्दों में बयां करना बहुत मुश्किल है। फिर भी हमारे साथ हमारे स्टूडियो में आज हैं शिव कुमार यादव जी, जो कि पूर्व जिला परिषद सदस्य रह चुके हैं, कोयला श्रमिक सभा एचएमएस केंद्रीय के अध्यक्ष हैं, JBCCI Coal India सदस्य भारत के सरकार के हैं। सर ये बताइए कि एचएमएस संगठना के आप अध्यक्ष हैं, तो एक अध्यक्ष होने के नाते आपकी संगठना जो है वो मजदूरों के लिए किस तरह से कार्य करती है?
ऐसा है कि एचएमएस जो हिंद मजदूर सभा, ऑलरेडी हम कामगार, कोयला कामगारों के बीच में काम करने वाली संगठना है। कामगारों से डेली जो रोज़ के काम रहते हैं, उससे लगातार हम लोगों को हर रोज़ हर समय अलर्ट रहना पड़ता है। और कामगार की समस्या ऐसा एक एक समस्या रहो तो मैं बता सकता हूँ हर चीज़ के लिए। जैसे आप एक छोटा सा उदाहरण ले लीजिए कि भाई अगर कामगार काम में गया, उसे कोई तकलीफ हो गई, उनकी अगर हाजिरी काट गई, काटी गई तो उस पर बात करना है। उन्हें अगर क्वार्टर मकान नहीं मिला है उस पर बात करना है। उनके परिवार के लोगों को या उनको कोई बीमार हो गए हैं, उनका इलाज नहीं हो रहा है, उन्हें हॉस्पिटल में रेफ़र कराना है, अच्छी सुविधा दिलाना है, उनका अच्छे से इलाज हो सके वो कराना है। उन पे अगर किसी का बिना कारण कोई कार्रवाई कर दी गई है मैनेजमेंट के द्वारा, उस पर मैनेजमेंट से जाकर बातचीत करके उनको न्याय दिलाना है। उनके ऊपर कोई हाजिरी काटने का काम कर दिया गया है, उसको जाकर वापस दिलाना है।
उनका कोई ट्रांसफ़र का मामला है, उस पर जाकर चर्चा करके बात करके दिलाना है। या और ऐसे कई मामले हैं जो कामगारों के लगातार, ऐसा कोई कामगार नहीं है जिसका कोई काम नहीं पड़ता है, लेकिन वो क्या होता है, मैनेजमेंट कोई भी हालत में करने को तैयार नहीं रहती। यूनियन का वही काम है कि अपना लगातार मैनेजमेंट से बात करके, चर्चा करके, जिस तरह से भी हो कामगारों का कार्य करें। इसलिए लगातार एचएमएस पिछले कई वर्षों से हम पूरे Coal India में भी पहले नंबर पे हैं और डब्ल्यूसीएल में पिछले तीन वर्षों में हमारी पूरी टीम एक साथ कामगारों की हर दुख सुख में खड़े होकर जो हमने कार्य किया है, उसके कारण ही उन्होंने हाथों हाथ लेकर आज हमें पहले क्रमांक पे बिठाया। लेकिन पहले क्रमांक पे बैठने के बाद भी और इतनी बड़ी पोस्ट पे जो मुझे कामगार भाइयों के द्वारा मिली है कि सरकारी पोस्ट पे मैं JBCCI सदस्य हूँ या CSCLB का सदस्य हूँ, मैं अपने आप को अभी भी कामगार के साथ का छोटा भाई, किसी का बेटा, किसी का भतीजा, किसी का चाचा करके ही रहना चाहता हूँ। और अपने संगठन के साथियों को और अपने आप को भी मैंने उस तरह करके रखा हूँ कि सार्वजनिक ज़िंदगी जैसा मेरा एक नंबर, जो मोबाइल नंबर है, वो मेरे कामगार को डायरेक्ट बात करने का अधिकार है। आप विश्वास नहीं करेंगे कि यहाँ तक मेरी अभी ऐसी नौबत है कि किसी कामगार को अगर समस्या हो गई और वो कामगार बेचारा ड्यूटी पे है, तो उनके घर की पत्नी या बच्चा वो मुझे डायरेक्ट मोबाइल लगाकर बोलता है कि अंकल या भैया हमारा ये काम है, ये भैया काम था, आपके नेताओं को बोला लेकिन उन्होंने सुना नहीं, अधिकारी को बोला वो किया उन्होंने सुना नहीं, आप हमारा ये काम करा दें। मुझे बड़ी खुशी होती है कि हमारा कामगार या हमारे कामगार के परिवार के लोग डायरेक्ट मुझसे बात कर रहे हैं, यानी उन्हें भी गर्व रहे कि वो इतना बड़े नेता भी नहीं, हमने अपने भाई को अपना नेता बनाया है, और मुझे भी गर्व रहता है कि मैं अपने कामगारों के साथ में नेतागिरी कर रहा हूँ।
क्या बात है सर, आपके कार्यों को जानकर हम लोग तो खैर आपके कार्य से तो के सामने हमारा कार्य बहुत छोटा है। आपका कार्य जो है सर वाकई में अपने आप में बहुत काबिल तारीफ़ रहा है। सर जैसे कि मैंने कहा कि Coal India ये और कोल जो है वो बहुत बड़ा टॉपिक है जो आधे घंटे में तो ख़त्म नहीं होगा। फिर अलग से विषय को लेकर हम फिर चर्चा करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम अपने शब्दों को देते हैं यहाँ विराम। और चूँकि हमने आपका बहुत कीमती समय लिया, इसके लिए आपका एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद। सर, हम आपके उज्जवल भविष्य और उत्तम स्वास्थ्य की कामना करते हैं। दोस्तों, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ शिव कुमार यादव जी उपस्थित थे, जिन्होंने कोल माइंस कोल माइंस में एचएमएस जो है संगठना, इनका लो, क्या उद्देश्य है, इन्होंने corona काल में किस तरह से विपरीत परिस्थितियों में रहते हुए भी सबको साथ दिया, और न सिर्फ corona काल में बल्कि वो अब भी जो लोग हैं जो नौकरी से दर दर भटक रहे हैं, एक्सीडेंटल केस हो या फिर बहुत सी समस्याएं हो जो इस संगठना के माध्यम से दूर हो रही है, इन सारे विषयों पर आप पर नज़र डाला है। अन्य टॉपिक पर लेकर फिर शुरू होंगे, फिर मिलेंगे एक नए शब्द के साथ, नए सदस्य के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए INBCN news.